नमस्कार दोस्तों, आप सभी को स्वागत है आपके अपने चैनल Agri Study पे। दोस्तों, आप में से बहुत सारे लोग मुझे पूछ रहे थे कि IFFCO AGT प्रिलिमिनरी का रिजल्ट कब आएगा, मेंस एग्ज़ाम के डेट कब है। दोस्तों, बहुत बड़ा अपडेट है, मेंस का जो एग्ज़ाम डेट वो अनाउंस हो चुका है और प्रिलिमिनरी का रिजल्ट डिक्लेयर हो गया है। अगर आप क्वालिफाई कर चुके हैं तो आपके पास IFFCO की तरफ से एक एसएमएस आएगा, इनमें आपको बताया दिया जाएगा कि आप कौन से डेट पे एग्ज़ाम दे पाएंगे। फाइनल मेन एग्ज़ाम के पहले 21 दिसंबर एक मॉक टेस्ट होगा, आप मॉक टेस्ट अटेम्प्ट कर सकते हैं। आपके पास एसएमएस पे आ, जो मैं स्क्रीन पे दिखा रहा हूँ एग्जाम्पल के तौर पे, इसी तरह आपके पास एक एसएमएस आया होगा, आप इसको चेक करिए। इसके एग्ज़ाम का टाइम क्या रहेगा, एग्ज़ाम 21 दिसंबर जो मॉक टेस्ट होगा वो स्टार्ट होगा 9:45 AM से और वो होगा 10:10 तक। और जो दूसरा यानी कि मेंस एग्ज़ाम वो भी 9:45 AM से स्टार्ट होगा और दस बज के दस मिनट तक एग्ज़ाम दे सकते हैं आप। इसके साथ आपको कुछ चीज़ ध्यान में रखना होगा जो नोटिस IFFCO की तरफ से दिया गया है, जो जो इन्फॉर्मेशन IFFCO की तरफ से दिया गया है आपको ध्यान में रखना होगा। जैसे कि आपको अपना जो वेबकैम है वो पूरी तरह ऑन रखना होगा पूरा टाइम, और आपको अपना लैपटॉप वगैरह फुल चार्ज दे के बैठना होगा। आप मोबाइल से ये एग्ज़ाम मत दीजिए, आप लैपटॉप या फिर कोई भी डेस्कटॉप कंप्यूटर ये सब यूज़ कर सकते हैं। आपको एक चीज़ मैं बताना चाहूँगा, मैं बाद में आपके लिए डिटेल्ड इंस्ट्रक्शंस वीडियो बनाऊंगा, लेकिन आपको एक चीज़ ध्यान में रखना होगा, आप कोई भी अनफेयर मीन्स मत लीजिए। आपको एग्ज़ाम चल देने के टाइम पे जो IFFCO के बताए गए हैं प्रिस्क्राइब जो रूल्स है वो फॉलो करना होगा, वरना आपका एग्ज़ाम कैंसिल हो सकता है। आपको एग्ज़ाम विंडो कैंसिल नहीं करना है, क्लोज नहीं करना है, और आप बिना कोई भी कोई भी अनफेयर मीन्स लेके एग्ज़ाम दीजिए। धन्यवाद। ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन आपके साथ शेयर करना था। उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए हेल्पफुल होगा। बहुत जल्द हम IFFCO मेंस एग्ज़ाम के लिए मॉक टेस्ट सीरीज़ चालू करेंगे, तो इसके लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे साथ जुड़े रहिए। धन्यवाद।